आज कुछ मीडिया रिपोर्ट्स के माधियम से पताचला है कि केंद मतुर सरकार ने कल चुप-चाप बहुत ही गोपनिये तरीके से दिल्ली में चुनी हुई सरकार के जो मुख्य मंत्री होते हैं, मंत्री होते हैं चुनी हुई सरकार के मुख्य मंत्री और मंत्री के अधिकार कम करके उनको छीनके LG को देने का एक कानून पास किया है कल कैबिने ने दिल्ली की सरकार को बनाने का जो कानून है जिसे GNCT Act कहते हैं उसमें बदलाव करके केंद सरकार अब LG को इतनी पावर देने जा रही है कि वो दिल्ली की चुनी हुई सरकार के काम रोक सकें दिल्ली की चुनी हुई सरकार के पास अब निर्ने लेने की शक्ति नहीं होगी वो LG के पास होगी LG का मतलब है केंद सरकार के पास स्टेट गवर्मेंट जिसको जनता चुनती है दिली की जनता चुनती है उसके पास में अब डिसीजन लेने की पावर नहीं होगी और बहुत ही गोपनिये तरीके से बहुत चुपचाप खुफिया तरीके से कल इन्होंने ये कैबिनेट में कानून लेके आए और उसको पास कि केंद्र सरकार का जो ये कदम है वो लोकतंत्र में लोकतंत्रिक तरीके से जनता द्वारा चुनी गई सरकार की पावर कम करने का जो कदम है ये लोकतंत्र के आत्मा के खिलाफ तो ही है ये समविधान के भी खिलाफ है समविधान में साफ साफ लिखा हुआ है कि दिल्ली में एक चुनी हुई सरकार होगी और उसके पास में तीन सब्जेक्ट को छोड़के सारे काम पर तीन मुद्दों को छोड़के पुलिस, जमीन and पब्लिक और इन तीन चीजों को छोड़के दिल्ली की चुनी हुई सरकार दिल्ली की चुनी हुई विधान सभा सारे मसलों पर निर्णे ले सकेगी और सारे मसलों पर गवर्मेंट चला सकेगी इस बात को 2015 में सब को याद होगा कि किस तरह से तब बीजेपी की चुनी हुई सरकार ने LG के माध्यम से मनमाने तरीके से समविधान में लिखे होने के बावजूद इंटर्परेट किया कि नहीं नहीं Central Government चलाए की तिली की सरकार को फिर जब हम Supreme Court में गए तो Supreme Court की Constitution Bench ने कहा Supreme Court की समविधानिक Bench ने समविधान में लिखे हुए को और इसपष्ट करते हुए कहा कि दिली की चुनी हुई सरकार और दिली की चुनी हुई विधान सभा इसके पास में तीन सब्जेक्ट को छोड़के Police, Land and Public Order इनको छोड़के हर मामले में फैसले लेने का अधिकार है ये निर्ने लेंगे की दिली की बिजली कैसे चलेगी, बसे कैसे चलेंगी, स्कूल कैसे चलेंगे, अस्पताल कैसे चलेंगे ये सब चुनी हुई सरकार निर्ने लेगी और इस बात को सम्विधान की पीठ ने, पांच जजों की बेंच ने बहुत इस्प्ष्ट तरीके से की सम्विधान में क्या लिखा है उसकी व्याख्या कर दी अब उसके बाद कोई रास्ता नहीं बचा इनके पास में सारे काम सम्विधान की बेंच ने कहा भी चुनी हुई सरकार के पास में है उसमें LG का कोई रोल नहीं है LG के पास में केवल और केवल इनफॉर्मेशन जाएगी सरकार के लिए हुए फैसलों की फैसला सरकार लेगी चुनी हुई सरकार लेगी और उसकी information LG को जाएगी ये समविधानिक bench ने समविधान की व्याक्या करते हुए साफ साफ लिखा है लेकिन अब केंद्र की भार्ती जिन्ता पार्टी की सरकार ने समविधान को किनारे करते हुए सुप्रीम कोर्ट की समविधानिक पीछ की व्याक्या को किनारे करते हुए इसके उलट सम्विधान में दीगे विवस्था के उलट जाते हुए ये फैसला लिया है कि केंद्र सरकार की जो दिल्ली में दिल्ली की चुनी हुई सरकार होने के बावजूद LG के हाथ में power होगी निर्णे लेने की decision लेने का अधिकार जो है वो LG के हाथ में होगे यह एक तरह से भारतिय जन्ता party पिछले दर्वाजे से दिल्ली की जन्ता पे शासन करना चाह रही है तीन बार दिल्ली का चुनाव हार चुकी है भारतिय जन्ता party दिल्ली की जन्ता ने तीन चुनावों में कहा है कि हमको भारतिय जन्ता party की governance नहीं चाहिए दिल्ली में अब यह पिछले दर्वाजे से आके दिल्ली के जन्ता की governance को चलाना चाहते है सम्विधान के खिलाफ से जाके चलाना चाहते है इसके सबसे बड़ा नुकसान ही होगा कि दिल्ली की सरकार ने जिस तरह यह के जन्ता के पक्षके फैसले लियें जन्ता के हित्में जो शांदार काम की हैं उन सब के बारे में फैसला लेने का अधिकार फिर bjp के मिल रहा है पिछले दर्वाजे से दिल्ली की चुनी हुई सरकार कहेगी हमको स्कूल बनाने, सरकारी स्कूल अच्छे करने, भारती जिनता पर्टी के तो एजेंडे में नहीं है स्कूल, दिल्ली की चुनी हुई सरकार कहेगी कि प्राइवेट स्कूलों की फीस नहीं बढ़ने देनी, भारती जिनता पर्टी की जहां जहां सरकार है भारती जंता पार्टी खुले आहम प्राइविट स्कूलों की फीस बढ़वाती है दिल्ली की चुनी हुई सरकार कहेगी महला क्लिनिक बनानी है भारती जंता पार्टी की कहती है कि महला क्लिनिक ठीक नहीं है दिल्ली की चुनी हुई सरकार कहेगी सरकारी पार्टी चुनीहिनिता फिसको ठीक करो, भार्ती चंता पार्टी पिष्षी दर्वाज़ै शरकारिंगि कि हम चल्रिक्तारी हम 2014 रुब यह हुङता मि本当 वूरों क की जनता पार्टी को ठीक्रों भारतिय जंता पार्टी के हों कि 숲्म हले का प्यारी ही more पिछले दरवाशंटवाज को दिल्ली की सरकार चलाने की पावर दी जा रही है तो यही Do इसले की चुनी हूए सरकार केएक वह लोगोंको पानी की का चाहिए बीपीने का ये कहेंगे हम तो इसके खिलाफ है ये तनी होना चाहिए आपको याद होगा कि 5 साल पहले 2015 में जब तक सुप्रीम कोर्ट की सम्विधानिक पीठ की सम्विधान के बारे में व्यक्या नहीं दी थी सुप्रीम कोर्ट ने इस पस्ट नहीं किया था कि सम्विधान में जो लिखा के इन्होंने स्कूलों की फायलों दबाके रखी इन्हों ने कॉलेज इनुविष्टी की फायलों दबाके रख combination उसके बाद जब सम्विधानिक पीठ ने व्यक्या कर दी जब बाद से दिल्ली सरकार दिल्ली की चुनी हुई सरकार ने जब दिल्ली की जनता के बारे में फैसला लेना शुरू किया तो उसके बाद काम ध्रादर हो आप देखो मौला क्लिनिक बनते चले गए सारे जगए लगए बिजली फिरी हो गई पानी फिरी हो गया महिलाओं के लिए बसें फ्री हो गई सरकारी स्कूल और शांदार होते चले गया नई उनिवस्टी बनने लगीं, तो आज भारतिय जंता पार्टी इन सब कामों को अर्चन डलने के लिए, इन सब कामों को रोकने के लिए, ये पिछले दरवाजे से दिल्ली को चलाने के लिए ये साजिश के तहत ये कानून लेके आई है जो ना सिर्फ लोगतंत्र के खिलाफ है जो ना सिर्फ दिल्ली की जनता की मरजी के खिलाफ है क्योंकि दिल्ली की जनता की मरजी है कि उसको उसकी चुनी हुई सरकार चला है भारते जंता पार्टी दिली की सरकार दिली की जंता की मर्जी में नहीं आती है दिली की जंता की मर्जी के खिलाफ जाके सम्विधान की मर्जी के खिलाफ जाके सम्विधान की व्याख्या के खिलाफ जाके यह जाके आज पिछले दर कि एकलाव ये यपके समय अग्मादा